Hey everyone, this is me suhani mishra and welcome back to my YouTube channel. और आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें हम होल एक्सक्रीशन के बारे में पढ़ेंगे, excretory system, या फिर हम इसको बोल सकते हैं कि ये हमारा यूरिनरी सिस्टम होता है जिसके बारे में हम पढ़ते हैं। इसमें आज मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया था, जो लोग भी मेरे से इंस्टाग्राम पर ऐड हैं, मैंने वहाँ इंस्टाग्राम लाइव पर बोला था कि हमारी जो नेक्स्ट वीडियो होगी स्टूडेंट डिमांड पर है ये वीडियो, कि हमारी एक्सक्रीशन पर होगी, जिसमें मैं आपको एक एक पर्टिकुलरली सारे ऑर्गन्स के बारे में डिस्क्राइब करूँगी। लाइक जैसे इसमें हमारी वेनेकावा है, इसमें हमारी kidney है, यूरेटर्स है, urinary bladder है, सबको पर्टिकुलरली डिस्क्राइब करूँगी। बट आज सिर्फ इस वीडियो में मैं इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ, कौन सा पार्ट कहाँ लोकेटेड रहता है, इसकी लोकेशन ऐसी क्यों है, कौन कौन से पार्ट का क्या वर्क है, वो मैं आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। क्योंकि excretory, excretory पार्ट जो हमारा है वो काफ़ी बहुत ज़्यादा लॉन्ग टॉपिक है, तो इसको हम एक ही वीडियो में नहीं देख सकते हैं। तो ये हमारी पार्ट वन है यहाँ पर। सो, आज मैं बताने जा रही हूँ आप लोगों को। सो, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हमारा जो ये वाला पार्ट आप देख रहे हैं, मैंने पूरा diagram ड्रॉ करके रखा हुआ है। इसका जो ये वाला पार्ट है, ये आप लोगों ने सुना होगा वेनेकावा। ये वाला पार्ट हमारा है वेनेकावा, और जो ये वाला पार्ट है ये हमारी है अओटा। आप लोगों को पता ही होगा ये अओटा है। ये हमारी जो है बीन लाइक स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हो, ये हमारी है kidney. ओके, इनके ऊपर आप इनका जो ये कैप टाइप स्ट्रक्चर देख रहे हो, जो ये वाला स्ट्रक्चर है, दोनों kidney पर होगा। ये आपके होते हैं एड्रिनल ग्लैंड्स, जो कि हार्मोन सीक्रेट करते हैं, एड्रेनल हार्मोन होते हैं, जो कि इमरजेंसी हार्मोन होते हैं। हम इसके बारे में भी पढ़ेंगे डीपली। आज मैं सिर्फ इसकी लेबलिंग कर रही हूँ, पर्टिकुलर ऑर्गन का क्या-क्या रोल है, क्या-क्या वर्क है, वो मैं आपको सारा कुछ इसमें बताऊंगी। नेक्स्ट इसमें आप देख रहे होंगे कि ये नर्व आ रही है, diagram में क्लियर नहीं होगा आपको, पर यहाँ से जो ये नर्व इस तरीके से ऐसे कनेक्ट है और ऐसे कनेक्ट है, ये हमारी रीनल वेन्स है। रीनल वेन मैं आप लोगों को बता दूं, रीनल का मतलब ही वो होता है जो kidney से रिलेटेड हो। रीनल का मतलब ही होता है kidney. हम इसको टर्मिनोलॉजी में रीनल ही इसके लिए यूज करते हैं। दूसरा जो आप देख रहे होंगे, अओटा से जो when I हुई है, एक इधर आई है और एक ये वाली आई है, इनको हम बोलते हैं रीनल आर्टरी, इसको हम बोलते हैं रीनल आर्टरी। सो यहाँ तक अभी तक हमने क्लियर कर दिया। अब आप देख रहे होंगे जो ये दो स्ट्रक्चर्स आ रहे हैं kidney से निकलते हुए बाहर की तरफ जो एस ऐसे शेप के आ रहे हैं, इनको हम बोलते हैं यूरेटर्स, जो कि हमारे दो होते हैं नंबर्स में। दो नंबर्स में kidney है, दो हमारे ग्लैंड्स हैं, दो हमारी वेन्स हैं मेन, और दो हमारे यूरेटर्स हैं। यहाँ पर आकर ये किससे कनेक्ट हो रहे हैं, जो ये P like, peach like structure है, ये हमारा है urinary bladder, ये हमारे urinary bladder है। राइटिंग पर ध्यान मत दीजिएगा, ये हमारे urinary bladder है जहाँ पर आकर हमारा यूरिन स्टोरेज होता है। मैं आपको एक ओरली अभी पूरा डायग्राम समझा दूंगी क्लियरली। ये आप देख रहे होंगे लास्ट में एक छोटा सा ऑर्गन है, इस ऑर्गन के पहले ही हमारे होते हैं स्फिंक्टर्स होते हैं यहाँ पर, जो कि होल्ड कर कर रखते हैं यूरिन को। और लास्ट में जो आप ये छोटा सा एग्जिट देख रहे होंगे, ये हमारा होता है यूरेथ्रा, जहाँ से यूरिन पास आउट होता है। अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं, यहाँ से हमारा क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है अओर्टा से, और यहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिमूव होता है बाहर की तरफ, ठीक है। यहाँ से क्या होता है कि ब्लड जब अंदर जाता है एक पर्टिकुलर kidney के अंदर, then वहाँ पर हमारा loop of Henle, PCT, DCT, Bowman capsule और ग्लोमेर ग्लोमेरुलर, ये सारे पार्ट होते हैं जो कि क्या करते हैं, यूरिन का फॉर्मेशन करते हैं। फॉर्मेशन यानी वहाँ पर फिल्ट्रेट होता है। Then जब वहाँ से यूरिन बनती है kidney से, then वो हमारी यूरेटर से होते हुए, जो कि कौन सा पेरिस्टालसिस मूवमेंट के थ्रू वो क्या होता है, नीचे आती है और कहाँ पर आके कलेक्ट हो जाती है, हमारी urinary bladder में स्टोर करके रखती हैं कुछ टाइम के लिए। Then हमारे जो स्फिंक्टर्स होते हैं ये वर्क करते हैं। यहाँ पर एक इनर स्फिंक्टर होता है, एक आउटर होता है, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे जब हम urinary bladder पढ़ेंगे। Then urethra के थ्रू मिक्चुरेशन जो प्रोसेस होता है यूरिन पास आउट करने का, मिक्चुरेशन बोलते हैं उसको, मैं यहाँ मेंशन कर देती हूँ उस प्रोसेस को। मिक्चुरेशन प्रोसेस होता है जिस यूरिन पास आउट करने वाले प्रोसेस को हम बोलते हैं, जो कि यूरेथ्रा के थ्रू हो जाता है। एक और नोट पॉइंट है मैं जो आपको बताना चाहूँगी कि हमारी जो किडनीज होती हैं वो कुछ ना इस तरीके से लोकेटेड रहती हैं। मैं आपको बताऊं, वो कुछ इस तरीके से लोकेटेड रहती हैं, मतलब एक हमारी जो kidney होगी वो ऊपर होगी, एक हमारी नीचे होगी। ये थोड़ा सा असेंडिंग डिसेंडिंग में क्यों रहते हैं, क्योंकि जो हमारी ये वाली kidney है ना, लेफ्ट साइड वाली, इसमें हमारा लिवर लोकेटेड रहता है। मेरे तरफ से ये लेफ्ट साइड है, अदरवाइज ये राइट साइड वाली kidney है, ध्यान रखिएगा।
ये राइट है, ये लेफ़्ट है, ओके। तो जो हमारी राइट वाली kidney है वो थोड़ा सा नीचे होती है, जिससे हमारा लिवर लोकेटेड रहता है। ये यहाँ पर लिवर को जगह देने के लिए यहाँ पर रहती है। सो, ये आज का हमारा ऊपर ऊपर से था। नेक्स्ट पार्ट में हम इसकी स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे kidney के, ओके, kidney के स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे। थर्ड पार्ट में हम लूप ऑफ हेनले पढ़ेंगे, देन उसके बाद यूरेटर, देन urinary bladder और देन यूरेथ्रा पढ़ेंगे, ओके। आई होप गाइस कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अपने रिव्यू ज़रूर दीजिएगा कि मैंने एक्सप्लेन जो किया है वो आप लोगों को कैसा लगा है, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you guys for watching this video. Bye bye, take care, good night.